तीन हजार वर्षों में वागभट के बात को किसी ने अभी तक नहीं रखा और इतने वैदे राज हमारे इस देश में रहे उन्होंने भी हम तक ये बात नहीं पहुंचाई ये एक बहुती उलजन पैदा करने वाली बात मेरे मन में आई अब मुझे लग रहा है कि जहां कहीं भी वागभट जी रहे होंगे उनका मन बड़ा दुखी हुआ होगा और वो राजी भाई के शरीर में प्रविष्ट कर गए और आज 21 सदी के वागभट के रूप में हमारे सामने मौजूद हैं मैं आप सबसे आगरा करूंगे तालियों की गड़गराट से उनका स्वागत क परम पूजने साध्वी जी को साधर वंदन महर्शी भागभट जी के सूत्रों पर जो पिछले चार दिनों से चर्चा हो रही है उन सूत्रों में आज मैं आपसे चिकित्सा विशे की बात शुरू करूंगा मैंने आपको सबसे पहले दिन बताया था कि महर्शी भागभट कहते हैं कि जिन्दगी में 85 प्रतिशत बीमारियों को हर व्यक्ती स्वयम ठीक कर सकता है तो अब तक जो मैं बात कर रहा था कल तक वो 85 प्रतिशत वाला हिस्सा था इस मैंसे आपको कोई भी बात ऐसी नहीं लगी होगी जो किसी विशेशग्य की मदद से करनी पड़े अब तक मैंने जितना भी आपको बताया है वो सब इतनी सरल और सहज बाते हैं जो आप स्वयम कर सकते हैं आज मैं आपको 15 प्रतिशत वाले हिस्से की बात करूँगा जो बचा हुआ पंदर प्रतिशत हिस्सा है जिसमें किसी विशेशग्य की जरूरत है वो वाली बात आप से शुरू करूँगा लेकिन आज आप महसूस करेंगे व्याख्यान खतम होने के बाद कि अरे ये पंदर प्रतिशत भी हम कर सकते हैं बागबट जी की यही खूबी है वो ये मानते हैं कि दुनिया का हर व्यक्ति विशेशग्य हो सकता है और वो ये भी एक जगे लिखते हैं कि मैं अकेला बागबट नहीं मेरे बाद और भी हो सकते हैं वो ये कहते हैं कि जो व्यक्ति भी अपने शरीर का सूक्ष्म अबलोकन कर सके अब्जर्वेशन सूक्ष्म माइक्रो लेवल पे वो सभी विशेशग्य हो सकते हैं तो विशेशग्य चिकित्सा के इस तर पर आज मैं उनका एक अध्याय आपके सामने लेता हूँ ऐसे उन्होंने लगबग 40 से ज़्यादा अध्याय लिखे हैं उसमें से एक मैं शुरू करता हूँ बागवटी जी ये कहते हैं कि जब विशेशग्य चिकित्सा की बात आए गंभीर रोग जैसे कैंसर है, डाइबिटीज है, अर्थुराइटिस है तो इसमें वो कहते हैं कि भगवान ने प्रकरती ने ऐसी विवस्था बनाई है कि विशेश गंभीर रोगों की चिकित्सा भी आप बहुत आसानी से सहचता से कर सके उसमें से उन्होंने एक जगे लिखा है कि इस पूरे भ्रह्मांड में, पूरी प्रकरती में ऐसी कई चीज़ें हैं जो एक साथ वात पित्त और कफ तीनों को ठीक करने की शक्ती रखती है एक साथ बहुत कम चीज़ें ऐसी हैं प्रकरती में जो वात पित्त कफ तीनों को एक साथ ठीक रखें कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो वात को अच्छा रखेंगे कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो पित्त को अच्छा रखेंगे कुछ चीजें ऐसी हैं जो कफ को अच्छा रखेंगे वाद को अच्छा रखने वाली सबसे अच्छी चीज जो आपके घर में है वो है तेल तेल वो जिसमें आप सबजियां बनाते हैं तेल वो जिसमें आप सबजियां बनाते हैं तो सबसे अच्छी चीज वो बोलते हैं कि तेल है, जो वाद को हमेशा समभाव में रखता है, समानता में रखता है, वाद को बढ़ने नहीं देता, लेकिन उन्होंने एक शब्द पर जोर दिया है कि तेल का माने शुद्ध तेल, अब ये शुद्ध तेल उन्होंने लिखा साड़े तीन हजार साल पहले, आज के विश्लेशन में अगर हम ध्यान दे तो सुद्ध तेल का माने तेल की गाणी से निकाला हुआ सीधा-सीधा तेल, बिना कुछ मिलाए हुए सीधा-सीधा तेल, कोई भी मशीन से निकाला हुआ सीधा सीधा तेल उसमें कुछ नहीं मिलाया मतलब नॉन रिफाइंड तेल अगर आप तेल खा रहे हैं तो बागवट जी का निवेदन है कि आप तेल शुद्ध खाईए माने रिफाइंड तेल मत खाईए डबल रिफाइंड तेल मत खाईए अब आप कहेंगे जी क्यों नहीं खाएं डॉक्टर तो यहीं बोलते है कि रिफाइंड खाओ डबल रिफाइंड खाओ तो आपको हिर्दे गात नहीं आएगा वगरा वगरा ये जो रिफाइंड तेल है मैंने इनको देखा है कैसे refine किया जाता है आप भी देख लें कभी मौका मिले तो बहुत अच्छा होगा किसी भी तेल को refine करने में 6-7 chemical इस्तेमाल होते है और double refine करने में 12-13 chemical इस्तेमाल होते है वो सब chemical मनुश्य के द्वारा बनाए गए हैं प्रयोग शाला में भगवान का बनाया हुआ एक भी chemical तेल को refine नहीं कर सकता भगवान का बनाया हुमा ने प्रकरती का दिया हुआ जिसको आप अंग्रेजी में कहते हैं और्गैनिक और्गैनिक एक भी chemical नहीं है जो तेल को साफ कर सके एक भी chemical दुनिया में नहीं जितने भी chemical तेल को साफ करने के लिए उप्योग किये जाते हैं वो सब inorganic है और inorganic chemical ही दुनिया में जहर बनाते हैं और उनका combination जहर की तरफ ही लेके जाता है आज की दुनिया में modernism के नाम पर, आधुनिक्ता के नाम पर जितने inorganic chemicals जगे जगे इस्तेमाल हो रहे हैं वो सब आपको धीरे धीरे उस तरफ ले जा रहे हैं जहां आप जहर अपने ही शरीर में पैदा कर दें इसलिए refined तेल, double refined तेल, गलती से भी मत खाईए बागवट्टी जी कहते हैं कि जिंदगी भर वात को ठीक रखना है जिंदगी भर, तो वात को ठीक रखने के लिए सबसे सरल चिकितसा वो बोलते हैं वो तेल का ही है, वो कहते हैं शुद्ध तेल खाईए शुद्ध तेल माने घानी से निकाला हुआ तेल अब आपके मन में दो प्रशन आएंगे तुरंत, कि शुद्ध तेल में तो बास बहुत आती है, हाँ सीधा प्रशन, दूसरा प्रशन आएगा जी शुद्ध तेल बहुत चिपचिपा होता है, गाड़ा होता है, चिपचिपा होता है, और बास अलग से आती है, हम लोगों ने जब शुद्ध तेल पर भारत देश के कुछ वेग्यानिकों की मदद से काम किया एक तरह से कहें रिसर्च किया तो पता चला कि तेल का जो चिपचिपापन है वो उसका सबसे महत्वपूर घटक है तेल में बहुत कुछ होता है जैसे मैंने आपको पहले दिन बता है न मिट्टी में माइक्रो न्यूट्रियंट्स है कैल्शियम है आईरन है सिलिकोन है कोबर्ट है ऐसे तेल में भी है हर चीज में है तो तेल का जो सबसे महत्वपूर हिस्सा है वो उसका चिपचिपापन ही है और जैसे ही तेल में से ये चिपचिपापन निकाला, तो पता चला वो तेल ही नहीं बचा तेल जिस चीज के लिए खाया जाता है, वो बचा ही नहीं, वो हिस्सा इगायव हो गया फिर हमने देखा कि तेल में जो बास आ रही है बास, वो उसका प्रोटीन कंटेंट है तेल में प्रोटीन बहुत है जैसे आपने सुनाए दालों में प्रोटीन होता है दालों में प्रोटीन सबसे ज़्यादा है भगवान का ईश्वर का दिया हुआ दालों के बाद दूसरे नंबर पर जो प्रोटीन सबसे ज़्यादा है वो तेलों में है तो आप जो तेल में देख रहे हैं कि उसकी बास है वो बास जो है ना उसका और्गेनिक कंटेंट है प्रोटीन के लिए चार-पाँच तरह के प्रोटीन है सभी तेलों में आप जैसे ही तेल की बास निकालेंगे उसका प्रोटीन वाला घटक गायब हो जाता है अब बास निकाल दिया तो प्रोटीन निकल गया और चिपचिपापन निकाल दिया तो उसका जो फैटी ऐसेड है वो गायब अब ये दोनों ही चीज़ें गायब हो गई तो तेल नहीं रहा वो पानी है एक तरह से इसलिए बागवट जीने सूत्र लिखा कि जिन्दगी भर वात की चिकितसा अगर आपको करनी पड़ जाए तो बहतर है कि आप शुद्ध तेल खाएं तो वात की चिकितसा ही ना करनी पड़े और मैंने आपको सबसे पहले दिन बताया था कि दुनिया में सबसे ज़्यादा रोग वात के ही है सबसे ज़्यादा रोग ये घुटने दुखना से लेकर कमर दुखना हड़ियों में दर्द ये बात के तो रोग है ही सबसे खतरनाक बात का रोग है हर्ट अटेक हिर्दैगात सबसे खतरनाक बात का रोग है पेरलिसिस सबसे खतरनाक बात का रोग है ब्रेन का डेमेज हो जाना तो ये खराब से खराब जो रोग आपकी जिंदगी में है इन में वात के खतम हो जाने की या वात के पूरी तरह से बिगड़ जाने की भूमिका सबसे बड़ी है फिर मैंने देखना शुरू किया कि हिंदुस्तान में ये रिफाइंड तेल कब से आये आसे 50 साल पहले तो कोई जानता नहीं था कि रिफाइंड तेल क्या होता है ये पिछले 20-25 वर्षों में आये हैं रिफाइंड तेल कुछ कमपनिया निकली इस देश में कुछ विदेशों से आई कुछ इंदुस्तानी कमपनिया दोनों ने मिलकर रिफाइंड तेल का चक्कर चलाया रिफाइंड तेल बहुत अच्छा है बहुत अच्छा है अब ये बहुत अच्छा उन्हों ने कहा किसी ने माना नहीं तो डॉक्टरों से कहलवाया बहुत बड़े बड़े डॉक्टरों से कहलवाया जो डॉक्टर अपने मरीजों को कहते हैं कि बैया तेल हमेशा रिफाइंड ही खाना ये वाला तेल लाना वो वाला तेल लाना अलग-अलग ब्रेंड के हैं न सफुला ले आना सनफलावर ले आना ये ले आना वो ले आना इन डॉक्टरों के साथ मैंने जब वारताएं करना शुरू किया खासकर बंबई के कुछ डॉक्टरों को जो हर समय ये प्रेस्क्रिप्शन के साथ कहना नहीं भूलते कि तेल सफोला का ही खाना या तेल ये ही खाना तो मैंने का डॉक्टर साथ सफोला से आपका क्या रिष्टा है जो आप हर मरीज को कहते है तेल सफोला का ही खाना ये क्यों नहीं कहते तेल तिल का ही खाना ये क्यों नहीं कहते तेल नारियल का ही खाना ये क्यों नहीं कहते तेल मुंगफली का ही खाना ये सफोला कहां से आ गया हमारे यहां तो नारियल का तेल होता है मुंगफली का तेल होता है तिल का तेल होता है सफोला का तेल ये हिंदुस्तान का तो वो डॉक्टर तो नहीं बताते हैं लेकिन उनकी पत्नियां बताती हैं कि वो सफोला वाला आता है ना तो डॉक्टर साहब को कभी refrigerator दे जाता है कभी टेलिविजन दे जाता है कभी डॉक्टर साहब और मुझे मिला के नेपाल की यात्रा करा देता है कभी हमारे बच्चों के साथ हमको अफरीका की सफारी दिखा देता है तो यह है चक्कर सारा कि एक तरह से kickback डॉक्टर साहब को प्रत्यक्ष और परोख शुरूप से मिल रही है इसलिए डॉक्टर साहब बार-बार कह रहे हैं कि सफोला का तेल खाना अब ये सफोला का तेल हमने लेकर टेस्ट किया लेबरेटरी में सूरज मुखी का तेल जो अलग-अलग ब्रेंड का है वो टेस्ट किया लेबरेटरी में दिल्ली में All India Institute of Medical Sciences के कई डॉक्टरों को इसमें इंट्रेस्ट हुआ कि बात तो ये गहरी है इसमें काम करके देखना चाहिए तो वो डॉक्टरों ने जो कुछ भी निकाल के दिया है रिसर्च के रूप में है तो बहुत मोटा हिस्सा अगर बात करूँ तो बहुत दिन भी जाएंगे उसका निशकर्श एक वाक्य में बता देता हूँ कि तेल में जैसे ही आप बास को निकालेंगे और उसका चिपचिपापन हटाएंगे वो तेल ही नहीं रहता तेल के सारे महतुपून घटक निकल जाते हैं और डबल रिफाइंड में तो कुछ भी नहीं बचता डबल रिफाइंड तो बिलकुल छूच है कुछ है ही नहीं उसमें और आप उसको खा रहे हैं तो तेल के माध्यम से शरीर को जो कुछ चाहिए वो मिलता नहीं आप बोलेंगे जी तेल के माध्यम से हमारे शरीर को क्या मिलता है मैं बार बार एक शब्द पे आपको ध्यान लाया HDL High Density Lipoprotein ये तेलों में से ही आता है आपके शरीर में वैसे तो ये लीवर में बनता है लेकिन तेल खाएं तब खाएंगे नहीं तो बनेगा नहीं है तो शुद्द तेल आप खाएं तो आपके लीवर की मदद से HDL आपके शरीर में बहतरी निस्थती में रहे और ये HDL ही है जो आज की रिसर्च बताती है जो वात को कंट्रोल कर सकता है HDL ही है तो आधुनिक विज्ञान का ये HDL और साड़े तीन हजार साल पहले के विज्ञान बागवट चकित्सा का तेल ये दोनों एक ही चीज़े हैं तो आप शुद्ध तेल खाएं तो HDL अच्छा रहे HDL अच्छा रहे जिंदगी में हर्ट अटेक आने की कोई संभावना नहीं आप निसंकोच अपना जीवन बिताईए फिर एक और महत्तु की बात हमने हमारे कुछ दोस्त लोग हैं इस अभियान में जुड़े हुए उनके ऊपर एक्सपरिमेंट किये खासकर 36 गड़ में हमारे कुछ मित्र है मैंने का भाई आप ऐसा करो चिकित्सा करनी है तो बागभट की करो हाँ ठीक करेंगे तुम डॉक्टर बंद कर दो हाँ बंद कर देंगे तो ऐसे हमने कुछ हमारे दोस्त इकठे किये जिनको बहुत जादा समस्या है कॉलेस्टरॉल की बहुत जादा समस्या है ट्राइगलिसराइट की बहुत जादा समस्या है हाई बीपी की ऐसे कुछ लोग इकठे किये और 36 गड़ में ये इसलिए किया कि 36 गड़ भारत में ऐसा एक राज़े है जहाँ शुद्द तेल अभि भी मिलता है गाउं-गाउं में तेल निकालने वाली घांिया है आसानी से तेल उपलब्द है और आसानी से सरसों भी उपलब्द है मुंगफली भी उपलब्द है तो वहां करने का ये एक ही प्रयोजन था और ये लगबग हम तीन साड़े तीन साल से कर रहे हैं अभी भी ये चालू है हमारा काम बंद नहीं हुआ है तो वहां हमने जिन जिन लोगों को शुद्ध तेल पर लाया उनका ये बंद करा दिया रिफाइंड और डबल रिफाइंड और शुद्ध तेल पर वो आते गए आते गए अभी उनकी इस्तिती ये है कि जब हम उनको डॉक्टर को दिखाते हैं और पुरानी रिपोर्ट लेके जाते हैं कि देखो तीन साल पहले इनकी ये रिपोर्ट थी कॉलेस्ट्रॉल इतना ट्राइगलिसराइड इतना ये इतना ये इतना तो डॉक्टर कहता है ये रिपोर्ट में तो आठ दिन के ज़्यादा जिन्दा नहीं रहना चाहिए हर्ट अटेक आना ही चाहिए और मरना ही चाहिए लेकिन आप बचे कैसे हैं तो अब रिपोर्ट ये देख लो आज की रिपोर्ट उनको दिखाते हैं तो वो कहते हैं कि मिरेकल है ये, मिरेकल कुछ नहीं है, चमतकार कुछ नहीं बस एक ही है कि शुद्ध तेल खाया उन्होंने और जो तेल के घटक होते हैं, वो भरपूर मातरा में उनके शरीर को मिले इसलिए उनके ट्राइगलिस्राइड्स लेवल कम हुए, कॉलिस्ट्रॉल लेवल, माने वी ल्डियल, ल्डियल कॉलिस्ट्रॉल लेवल कम हुए HDL उनका बहुत तेजी से बढ़ा, बलड प्रेशर उनका अपने आप कम हुआ, हर्ट अटेक आने की जो कंडिशन बनी हुई थी, वो पूरी तरह से खतम हुई और अब इतना काम करने के बाद, मुझे ये confidence हो गया है, कि उन में से दो हमारे कारे करता तो ऐसे हैं, जिनको हर्ट में भयंकर ब्लॉकेज थे, अभी चेक कराएंगे तो वो ब्लॉकेज भी नहीं मिलेंगे ये आया रिपोर्ट और बागवट जी का देखकर फिर मैंने देखना शुरू किया, आप भी जरा पुरानी चीज़ें याद करिये, 20 साल पहले की, 25 साल पहले की, तो हमारे घरों में बहुत सारी चीज़ों में बहुत बार तेल का उप्योग होता था, और तेल के साथ घी का उप्योग तो और भी जादा होता था, तेल और घी एक ही कैटेगरी मान लें, आदुनिक विज्यान के हिसाब से, वैसे आयुरवेद के हिसाब से दोनों अलग कैटेगरी हैं, लेकिन एक मिनट के लिए मान लें हम, कितने बार हम घी का उप्योग करते थे घरों में, शीरा बना रहे हैं, हलुआ बना रहे हैं, बिना घी के बन नहीं रहा है, दाल में घी खा रहे हैं, रोटियों पे घी खा रहे हैं, सबजियों में घी खा रहे हैं, और फिर सबजियां तेल में बना रहे हैं, आप जरा कलपना तो करिए, कितनी जगे तेल तेल, कितनी जगे घी घी और 40 साल पहले मैंने तो नहीं सुना पता नहीं आपने सुना मेरे पिता जी को मैं पूछता हूँ कि कितने हर्ट अटेक होते थे तो मेरे पिता जी कहते हैं अपने परिवार में तो एक भी नहीं हुआ शायद आप 40 साल पहले के अपने परिवारों को देखें तो आपको भी प परसों किसी ने मुझे कहा कि 17 साल के एक बच्चे ने हर्ट का ओपरेशन कराया अभी यहां चिन्नई में अपोलो में या पता नहीं कहां अब 17 साल की उमर में आपको बाईपास करवाना पड़े एंजियोग प्लास्टी करानी पड़े यह तो दुखद इस्थती है और यह रिफाइंड तेलों से डबल रिफाइंड तेलों से तो भागवट्ट सूत्र के अनुसार आज में आपको विंती करता हूं कि जिंदगी भर वात की बीमारियों से अगर बचना है आपको तो तेल शुद्ध खाईए तेल एकदम शुद्ध खाईए अब आपका तुरंत खड़ी करो हर चीज की सप्लाई होती है जब रिफाइंड और डबल रिफाइंड तेल बिक सकता है तो शुद्ध तेल भी यहीं मिलेगा आप जितने लोग यहां बैठे हैं अगर आप ही आज संकल्प कर लें कि हम तो शुद्ध तेल ही खाएंगे कल से देखना बहुत सारी यहां ओइल मिले लग जाएंगे तेल निकालने वाली मिले लग जाएंगे और अब घानी लगाना बहुती आसान है पहले एक जमाना था जब घानी लगाओ तो खर्चा बहुत होता था अब तो 20-25 अजार रुपई की छोटी मशीन आती है और उसी मशीन में सब तरह के तेल रिकल सकते हैं अलग-अलग मशीन भी लगाने की जरुवत ने आप चाहें तो घानी भी लगा सकते हैं वो तो 18-20 अजार की ही आती है बेल से चलने वाली घानी वो अब महंगी नहीं रह गई है और बहुत आसानी से तेल निकल आता है तो इसलिए आप तेल शुद की तरफ बढ़ जाईए और मैं आपको जो रिसर्च कहती है वो कह रहा हूँ कि जिस तेल में चिपचिपापन जितना जादा होगा वो आपके लिए उतना ही उपयोगी है जिस तेल में बास जितनी जादा होगी वो उतनी ही उपयोगी है सरसों के तेल के बारे में सारे डॉक्टर्स All India Institute के जो रिसर्च कर चुके हैं वो ये कहते है सरसों के तेल का डबबा मुँपे लगाओ और जो आँख में से आशू तुरंत ना निकले हैं तो समझ लो वो नकली है उसकी इतनी तेज बास आएगी कि हाँख से आशू निकली आएगे तो तेल की मदद से ही सबसे जादा उपयोगी है और तेल खाने के तरीके आप सब जानते हैं उन्हें बताने की जरूरत नहीं है कि सबजी में कितना तेल डालना डालों में या आपके दूसरे भोजन पकवानों में तेलों का किस तरह से उपयोग करना मैंने ये देखा हिंदुस्तान में कि हमारे यहां तीज त्योहार होते हैं और हर तीज त्योहार में कुछ खास तरह के व्यंजन और पकवान बनते हैं मैंने ये देखा है कि कुछ खास तरह के त्योहार में कुछ खास तरह का तेल उपयोग हो रहा है दूसरे तरह के तियोहारों में दूसरे तरह का तेलोपयोग हो रहा है उसके पीछे बड़ा साइंस है, बहुत बड़ा साइंस है, बहुत बड़ा विग्यान वो विग्यान ये है कि जैसे मान लीजे होली के आसपास के तियोहार चैत्र के महीने के तेवहार फागुन और चैत्र के महीने के तेवहार अब फागुन और चैत्र के महीने के तेवहारों में जो जो पकवान बन रहे हैं आप उन पर अगर नजर डालें तो वो उस मौसम के हिसाब से बहुत ही अनुकूल है दिवाली के आसपास के जो तियुच तियोहार हैं नवंबर दिसंबर के या अक्टूबर नवंबर के उन में जो पकवान बन रहे हैं वो खास तरह के प्रप्रेशन हैं बहुत गहरा विग्यान कभी मौका मिला तो इस पे अलग से ही बात करूँगा कि तियोहारों में पकाए जाने वाले जो व्यंजन हैं वो हमारे शरीर को किस तरह की मदद कर रहे हैं हमारे वेग्यानिकों ने महर्शियों ने ये देखा कि जीवन के दिनों में माने अगर ठंड के दिन है तो शरीर में क्या प्रकोब जादा है वर्सात के दिन है तो शरीर में क्या प्रकोब जादा है गर्मी के दिन है तो शरीर में कौन सा प्रकोब जादा प्रकोब माने वा अमूर्थ है लेकिन अब थोड़ी मूर्थ करता हूँ सरदी के दिनों में जितने भी तियोहार आप मनाते हैं या जितने भी तियोहारों में आप अपने जीवन को लगाते हैं ये सब तियोहारों में आप देखो भोजन ज्यादा से ज्यादा आपके हिसाब से गरिष्ट होता है प्रप्रेशन कुछ इस तरह के होते हैं जैसे आप तिल खा रहे हैं सरदी के दिनों में भरपूर तिल खाया जाता है और तिल के तरह-तरह के विएंजन बनाये जाते है, अगर आप गुजरात में रहते हैं तो अड़दिया खाया जाता, अड़दिया, दुनिया का इससे अच्छा शायद कोई पकवान ना हो, अड़दिया जिसको कहा जाता है, उड़द की दाल का बनता है, अड़दिया, ऐसे ह राजिस्थान के कुछ इलाकों में विशेश पकवान है, ऐसे उत्तर प्रदेश के इलाकों में कुछ पकवान है, लेकिन अगर महसूस करें, तो ये सब भारी हैं, भारी, गुरुत तो है इसमें, बागबट जी ने एक शब्द इस्तेमाल किया, गुरुत वाले पदार, माने भारी हैं, आसानी से नहीं पचते, दीरे दीरे पचते, अड़दिया तो आसानी से नहीं पचेगा, तिल की चीज़ें भी आसानी से नहीं पचने वाली हैं, लेकिन जिन दिनों में हम ये खा रहे हैं, उन दिनों में शरीर के लिए यही अच्छा है कि कोई चीज आसानी से ना पचे, दीरे दीरे पचे, देर में पचे, क्यों? अब ये ठंडी के दिन होते हैं, तो ठंडी के दिनों में शरीर में पित जो है न थोड़ा कम होता है, पित थोड़ा कम होगा, वात ज्यादा बढ़ा हुआ रहेगा, और कफ सबसे ज्यादा बढ़ा हुआ रहेगा, ठंड के दिनों अब कफ सबसे ज़्यादा बढ़ा हुआ है तो कफ का असर हमारी जठर अगनी पर है अब कफ का असर जठर अगनी पर है तो जठर अगनी भी थोड़ी कम रहती है थोड़ी जो गर्मियों के दुनों में वो भड़कती है उतनी नहीं होती तो अगर आपकी जठर अग गती का ऐसे समझ लो जटर की गती कम होती है तो खाये जाने वाला खाना भी कम गती से पचने वाला हो तो बहुत अच्छा है तो सोस समझ कर ये तै किया गया कि सर्दी के दिनों में तिल खाना है सर्दी के दिनों में मुंगफली खानी है सर्दी के दिनों में गुड़ खाना ह सर्दी के दिनों में घी सबसे ज़्यादा खाया जाता है और आपने अक्सर वैद्यों से सुना होगा सेहत बनानी है तो यही दिन सबसे अच्छे है मने खूब अच्छा खाओ और भगवान का दिया हुआ भी इन महिनों में भरपूर होता है तिल भी इनी महिनों में आते हैं मुंगफली भी नई इनी महिनों में आती है चने भी इन महिनों में नई आते हैं तो अच्छा खाना खाने का समय यही माना जाता है सर्दियों का और अच्छा खाना वो जो गुरुत वाला है गुरुत वाला वो जो थोड़ा धीरे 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 पचता है तो कितना बड़ा मेल बिठाकर हमारे लोगों ने हमारे व्यंजनों को तियोहारों के साथ जोड़ा गर्मी के दिनों में उल्टा होता है गर्मी के दिनों में आपका पित भढ़कता है बारिश के दिनों में पित जो है बहुत ही कम होता है तो बारिश के दिनों में ये कहा जाता है कि भाईया सबसे हलका खाना खाओ बारिश के दिनों में क्योंकि पित तुस्व में सबसे कम है और कई बार तो कहते हैं जी एक ही बार खालो तो अच्छा है बारिश के दिनों में और जेन समाज वाले तो जानते हैं कि बारिश के दिनों के खाने में बहुत restriction है क्यों जी ऐसा खाना तो आप खाई ही नहीं सकते जिसमें पानी बहुत हो हरा सबजیاں मत खाओ ये वगरा वगरा हरे पत्ती की सभी सबजیاں बहुत पानी भरी वगरा पानी शरीर में ही पहले से जादा है क्योंकि बारिश में नमी जादा है तो आप जादा पानी के शिकार होंगे जादा पानी भी अच्छा नहीं है कम पानी भी अच्छा नहीं तो इसलिए सादू संत जो कहते हैं वो भी कुछ विज्ञान के आधार पर कहते हैं बस अंतर इतना ही है कि हमारे दिमाग में क्यों इतना गहरा गुसा हुआ है कि जब तक क्यों explain कोई नहीं करता हम ना उसकी बात सुनते हैं ना मानते तो अपने देश में बागवट्ट जी के अनुसार वात की चिकित्सा जिंदगी भर अच्छी रहे आपकी तो तेल शुद दखाईए ये एक सूत्र अब दूसरा सूत्र वो कहते हैं कि पित्त की चिकित्सा पित्त जिंदगी भर आपका ठीक रहे आपको तकलीफ ही ना आए त तो कहते हैं देशी गाय का घी खाईए पित्त को जिंदगी भर सम रखने के लिए अगर कोई एक चीज उन्होंने बताई है सबसे अच्छी वैसे तो उन्होंने सेकड़ों चीज़े बताई है सबसे अच्छी तो उसकी उपर की शृणी में गिनती है घी घी भाने गाय का घ बहस के घी के लिए उन्होंने बोला है लेकिन उन्होंने कहा है कि वो एक ही कैटेगरी के लोगों के लिए है जो कुष्टी लड़ते है कुष्टी लड़ते हैं बहने पहलवानी करते हैं दंड बैठक लगाते हैं पहलवानी करते हैं वो घुमाते हैं इनके लिए उन्होंने कहा है कि ये गाय का घी कभी न खाएं, ये भैस का ही घी खाएं, क्योंकि होना ही उनको भैस के जैसा है आपके लिए नहीं है, आप सद ग्रहस्त हैं, ना आपको कुष्टी लड़नी है, ना आपको पहलवानी करनी है, ना आपको दंड बेठक लगानी है, ना आपको रेस जीतनी है, आपको तो जीवन अपना चलाना है ठीक तरीके से, तो आपके लिए है गाय का घी और पहलवान जो कुष्टी लड़ रहे हैं अखाडे में दंड बेठक लगा रहे हैं मुगदर गुमा रहे हैं वगरा वगरा इनके लिए है भैस का घी बागवट जी कहते हैं कि वो अगर गाय का घी खाएंगे तो बीमार पड़ेंगे और आपने अगर भैस का घी खाया तो आप तकलिफ में आएंगे तो जिन्दगी बर पित आपका ठीक रहे पित से होने वाली बीमारियां नहों तो आप गाय का घी खाते रहें और तीसरी बात जो कहते हैं कफ कफ को जिंदगी पर शान्त रखना है, शमित रखना है समवस्था में रखना है तो सबसे अच्छी चीज जो उन्होंने बतायी है वैसे तो सहकड़ो है लेकिन मैं सबसे अच्छी चीज पहले बता रहा हूँ वो कहते हैं नम्बर एक की चीज है कफ को शान्त रखने के लिए वो है गुड़ और अबलिक करके उन्होंने एक चीज बताई है शहद तो वो कहते हैं कि जो शहद खा सकते हैं वो शहद खाएं जो नहीं खा सकते हैं वो गुड़ खाएं अब आप मेंसे जो जहन सिध्धान्तों का पालन करने वाले हैं उनके लिए है गुड़ और जो जहन सिध्धान्तों का पालन नहीं करते वो शहद भी ले सकते हैं तो तीन चीज़ों की अब बात में कर रहा हूँ पहली चीज हो गई शुद्ध तेल दूसरी चीज हो गई गाहे का घी और तीसरा हो गया गुड़ उल्टे से शुरू करता हूँ गुड़ कफ को कैसे शांत रखेगा आधुनिक विज्ञान की जानकरी कुछ मैं आपको इसमें जोड़ना चाहता हूँ कफ जब भी बिगड़ता है कफ जब भी बिगड़ता है तो शरीर में एक तत्तो की बहुत कमी आ जाती है वो है फॉस्फोरस केमिकल है एक फॉस्फोरस जब भी कफ बिगड़ेगा तो आप समझ लो आपके शरीर में फॉस्फोरस की कमी है और फॉस्फोरस का एक छोटा भाई भी है आर्सेनिक आर्सेनिक वैसे तो शरीर में न रहे तो अच्छा है क्योंकि जहर है लेकिन बहुत मामूली मात्रा में रहे तो फॉस्फोरस को ताकत देता है ये आर्सेनिक फॉस्फोरस का कॉम्प्लीमेंट्री है आर्सेनिक ये केमिस्ट्री की बात है अब आप समझ लीजे कि कफ आपके शरीर में बढ़ गया इसका माने फॉस्फोरस कम हो गया तो भागवटची ने कितनी कितनी इंटेलिजेंसी से चुना गुड़ खाओ हमने गुड़ को जब टेस्ट किया लेबरेटरी में तो उसमें सबसे ज़्यादा फॉस्फोरस ही है गुड़ में सबसे ज़्यादा फॉस्फोरस है हालांकि उसमें थोड़ा मात्रा में आरसेनिक भी है लेकिन फॉस्फोरस उसमें सबसे ज़्यादा मात्रा में है और गुड जो बना है ना किस से बना है गन्य के रस से तो गन्य के रस को टेस्ट किया तो पता चला गन्य के रस में फॉस्फोरस है लेकिन गन्य के रस से जादा गुड में है गन्य के रस में भी फॉस्फोरस है लेकिन उससे जादा गुड में है तो क्या किया हमने गन्ने के रस्प को गरम किया तो गरम करने की जो प्रक्रिया है इसमें फॉस्फोरस घटा नहीं बढ़ा ये पता नहीं क्या अधूत विग्या नहीं तो बागवट्टी जी ने ये नहीं कहा कि गन्ने का रस्पी हो उन्होंने का गुड़ खाओ गन्य के रस्प को भी वो कह सकते थे क्योंकि फॉस्फोरस उसमें है लेकिन गन्य के रस्प से जादा बहतरी निस्थती का फॉस्फोरस गुड़ में है जो सबसे जल्दी हजम होता है ये गुड़ ऐसी अद्वुत चीज है जो एक दिन के बच्चे को भी खिलाया जा सकता है एक दिन के बच्चे को आज बच्चा पैदा हुआ आप शाम को उसे गुड़ दे सकते हैं आज ही दे सकते हैं हाँ तो आप जो हैं एक ऐसी इस्थती में हैं जहां आपके पास कई चीज़ें उपलब्द हैं उनमें से बागवट्टी जी चुनकर दे रहें कि देखो ये है अब गुड़ बनाने के पहले एक और चीज़ बनती है जिसको मराठी में कहते हैं काकवी तरल गुड़ कहिए उसको तरल गुड़ राब कहते हैं कई लोग उसको राब, राजिस्थान में राब कहते हैं वो ये कहते हैं कि गुड़ और राब में आपके पास अगर चॉइस है तो राब खाईए वो गुड़ से भी ज़्यादा अच्छी है तो राब हमने जिन्दगी में तकलीफ कभी भी नहीं आए जो आप राब और गुड़ खाएं ये आपकी जिन्दगी का हिस्सा हो जाना चाहिए अब आप पूछेंगे जी कौन सा गुड़ खाएं बजार में कई तरह के गुड़ है एक गुड़ है जो बहुत गोरे रंग का होता है सफेद सफेद होता है जो गुड़ का रंग जितना ज़्यादा साफ वो उतना ही बड़ा जहर आप कहेंगे जी ये गुड़ तो बहुत ही बढ़िया एक तम सफेद ये सफेद रंग के चक्कर में हम बरबाद हो गए जब से अंग्रेज आये ना हमारे दिमाग में भूद गुज गया हर चीज हमें गोरी चाहिए हर चीज गोरी हर एक रंग सफेद चाहिए हाँ मैं रविवार का अखवार जब पढ़ता हूँ नो तो मेट्रिमोनियल कॉलम साते है सबको गोरी पतनी चाहिए भले चाहने वाला चिककट काला हो उसको गोरी ही चाहिए बागबटी जी कहते हैं कि प्रकरती में आप उसको ध्यान से सुने प्रकरती में जिन चीजों का रंग जितना ज़्यादा सफेद है वो उतनी ही आपके लिए अनुकूल नहीं है इसको ध्यान से समझे प्रकरती में जिन चीजों का रंग जितना ज़्यादा सफेद है वो आपके अनुकूल नहीं है उधारन के लिए भहस का दूद बहुत सफेद है वो पहलवान के लिए है आपके लिए नहीं है बहस का दूद और गाय का दूद एकदम पीला है पीला सफेद नहीं है गाय का दूद वो अनुकूलता जादा है तो प्रकर्ती में गन्ना है ना, गन्ने का रस कभी भी सफेद नहीं होता, आपने तो देखा है न, अच्छे से, गन्ने का रस तो हरा हरा ही होता है, फिर ये सफेदी कहां से आई? मैं आपको बहुत विनमरता पुर्वक कहता हूँ ये सफेदी आती है निर्मा वाशिंग पाउडर से और ज़्यादा सफेदी आती है एरियल से प्रॉक्टर एंड गेंबल का एरियल और आपको अब मैं जो कहने जा रहा हूँ वो आप कभी विश्वास करें या ना करें लेकिन सच यही है कि गुड़ बनाने वाले आपका जो सफेदी का लालच है ना सफेदी के प्रती आपका मुख उसको ध्यान में रखते हुए इतना निर्मा डालते हैं इतना वाशिंग पाउडर उसमें डालते हैं गन्य के रस्में कि वो गुड़ का रंगी बदल जाता है तो यह सफेद गुड़ एकदम वाइट कलर का गुड़ यह तो बहुती खतरनाक है बहुती खराब है इसको तो गलती से भी छूईये मत तो पिर आप कहेंगे जी गुड़ कौन सा अच्छा है गुड़ का जो natural कलर है वो वही है जो चोकलेट का होता है चोकलेट आपने देखिए जिस रंग की चोकलेट है रंग वही गुड़ का सबसे अच्छा तो गुड़ खरीदते समय ध्यान रखिये ताब़ी कलर का जिसको हम कहते हैं ताब़ी कलर कौपर कलर का जो गुड़ है वो दुनिया का सबसे अच्छा गुड़ है तो गुड़ जब लाएं खरीद कर खाने के लिए तो दुकान वाले को बोल कर लाईए कि भाई हम को ये सफेद वाला नहीं चाहिए तो कहगा कौन सा चाहिए तो वो जो काला काला सा थोड़ा चौकलेटी कलर का गहरे लाल रंग का वो दे दो तो वो भी है उसके पास वो अंदर रखता है क्योंकि वो उसे मालूम है आप लेने वाले है नहीं उसे तो वो अंदर रखता तो है आप जब मांगोगे तो वो वही लेके आएगा ये गुड़ जहां से भी बनकर आ रहा है वहाँ फिर संदेशा जाएगा ये सफेद बनकर दो कोई मांग नहीं रहा कोई ले नहीं रहा सबको अब वो ही चाहिए तो गुड़ की सपलाई बदल जाए ये गुड़ ही खाए अब मैं जो और गहरी बात पर जा रहा हूँ बागबटी जी कहते हैं कि दुनिया में गुड़ के अतरिक्त जो मिठाईया है गुड़ के अतरिक्त वो आपके लिए बहुत अच्छी नहीं है अब गुड़ के अतरिक्त मिठाई में जरा चले तो क्या है चीनी आज के समय में बागवट जी के समय चीनी नहीं थी इसलिए उन्होंने उस पे कोई सूत्र नहीं लिखा क्योंकि उन्हें कोई कल्पना भी नहीं थी कि चीनी बना लेगा आदमी अब ये चीनी बहुत खराब है चीनी और गुड का एक ही रौ मेटीरियल है आप जानते हैं गन्य के रसमे से ही चीनी बनती है और गन्य के रसमे से ही गुड बनता है बस दो अलग-अलग सब्विताओं का इसमें फरक है एक है सब्विता यूरोप और अमेरिका की जहां से चीनी आई और दूसरी सब्विता है भारत की जहां से गुड आया एक ही रौ मेटीरियल है एक ही रौ मेटीरियल है चीनी बनाने के लिए भी गन्य का रसी लगता है गुड बनाने के लिए भी गन्य का रसी लगता है और थोड़ा सा आगे बढ़ है कि एक ही raw material है गेहूं का आटा जिस से रोटी भी बनती है पूरी भी बनती है पराठा भी बनता उसी से पाव रोटी भी बनती है और डबल रोटी भी बनती है ठीक है सब बिताओं का अंतर है raw material सेम है गेहूं का आटा वो हिंदुस्तान में भी भी है वो अमेरिका में भी है वो कनाड़ा में भी है वो भारत में भी है लेकिन वो गेहूं के आटे से बनाते हैं पाव रोटी और डबल रोटी हम गेहूं के आटे से बनाते हैं रोटी पूरी या पराठा या आधी-ाधी बहुत सारी चीज़ हैं अंतर क्या है जी अंतर प्र प्रक्रिया कांतर है। रो मिटिरियल सिम है, end product भी सेम है, खाये जाने के लिए बन रहा है, लेकिन प्रक्रिया अलग अलग है। वो रोटी बनाएंगे तो पहले आटे को सड़ाएंगे, फर्मेंट करेंगे और आटे को सड़ा सड़ा के पुराना पुराना करकर के फिर उसमें से पाउ रोटी ही बनेगी, रोटी तो बनने ही पाएगी क्योंकि आटे के fermentation के बाद रोटी बनना मुश्किल होता है और हम आटे को पानी में गूंदेंगे और ततकाल उसकी प्रक्रिया करके रोटी बना लेंगे वो प्रक्रिया नहीं कर पाते क्योंकि उनको कोई सिखाने वाला नहीं कोई university नहीं कोई college नहीं इसी तरह से उनकी आट शक्कर में होता है कि गन्ने के रसको कई देशों में गन्ना उत्पन होता है ब्राजील में मैकसिको में वगरा वगरा तो वो गन्ने के रसको process करते करते चीनी बना लेते हैं हम चीनी की तरफ नहीं गए हमने गुड़ ही बनाया क्योंकि चीनी बनते ही अब आप ध्यान देना जो मैं कहने जा रहा हूँ चीनी बनते ही phosphorus खतम होता है चीनी बनते ही phosphorus खतम होता है और आपको चाहिए phosphorus कफ का शमन करने के लिए अब वो है ही नहीं चीनी में तो आप जो चीनी खा रहे हैं वो जिस उद्देश के लिए खा रहे हैं वो पूर्ती ही नहीं होती और चीनी एक ऐसा केमिकल है अगर मैं ब्लैक बोर्ड लेके चौक पे समझाना शुरू करूँ तो समय थोड़ा जादा लगेगा लेकिन अंतिम बात आप जल्दी समझ जाएं चीनी जब आपके शरीर में जाती है और ये तूटती है हर चीज अंदर जाके तूटती है मानि पच्चती है तो इसके सबसे अंत में जो बनता है वो एसिड है और गुर जब शरीर में जाता है और तूटता है तो इसके सबसे अंत में जो बनता है वो छार है अब मैंने आप से थोड़े दिन पहले कहा था पता नहीं याद है के नहीं पेट में हमेशा अमल है ठीक है अब पेट में तो अमल पहले से है प्रकरती का दिया हुआ आपने चीनी खाई चीनी में से भी अमल ही निकला तो अमल तो बढ़ गया ना जरूरस से जादा और यह बढ़ा हुआ अमल अगर पेट में आपके है तो यह खून में भी जाएगा आप इसे रोक नहीं सकते क्योंकि पेट में जो है वो खून में भी जाएगा और खून में अमल बढ़ता ही गया रोज आपने एक चम्मच चीनी खाई दो चम्मच चीनी खाई तीन चम्मच चीनी खाई हर दिन उसमें से अमल निकल रहा है और पेट का हमल भी उसमें जुड़ रहा है, फिर जुड़ रहा है, फिर जुड़ रहा है, फिर निकल रहा है, फिर दस साल का हिसाब निकालो, बीस साल का निकालो, तीस साल का निकालो, आपका दिमाग घूम जाए, रोज का अगर दो चम्मच चीनी का हिसाब जोड़ो वैसे तो जो दो चम्मच से जादा ही रहती है एक आदमी के जिंदगी में चीनी दूद में भी चीनी लेते हैं, चाय में भी चीनी लेते हैं, दो चम्मच रोज की दो चम्मच माने हो गई लगबग 10 ग्राम के आसपास तो 10 ग्राम चीनी रोज की, एक साल में कितनी, 10 साल में कितनी, 30 साल में कितनी, 40 साल में कितनी हिसाब निकालोगे ना तो मरते समय तक एक बोरा चीनी तो कोई भी खाल लेता है, 100 किलो तक अब इतनी चीनी खाके जो एसिड बनेगा वो कहा जाएगा बिचारा आपका किड्मी जितना निकाल सकता है वो निकालने की कोशिश करेगा लेकिन सब में निकाल पाया तो ये रक्त में ही रहेगा और यही एसिड है जो वात के रोग आपको पैदा करेगा तो इसलिए चीनी और गुड एक ही चीज में से बनने वाली दो मीठी वस्तुएं है लेकिन गुड में क्या है गुड जब आप खाएंगे फास्फोरस किसी भी चीज में रहे चार पंड रही रखता है वो उस चीज को माने उसमें एलकलाइन की प्रॉपरटी ही रहती है तो गुड कितना भी खाएंगे चार ही बनेगा और वो चार पेट के अमल को बैलन्स करता रहेगा तो पेट की अमलता बढ़ने नहीं पाएगी तो जिंदगी आपकी सुखद और निरोगी होती जाएगी अब इसको और एक तरीके से समझाता हूँ गुड और चीनी पे जब हमने एक्सपरिमेंट किये तो पता चला चीनी को पचाने के लिए पूरे शरीर को वैसी ही ताकत लगानी पढ़ती है जैसी ठंडे पानी को पचाने के लिए लगती है पूरा शरीर जुक जाता है तब चीनी जाके पचती है और सबसे देर में पचती है आपने जो दाल खाई है वो पच जाएगी गेहूं पच जाएगा चना पच जाएगा मटर पच जाएगी चीनी सबसे अंत में जाके पचेगे और उसको पचाना पड़ता है लेकिन गुड़ दुनिया में ऐसी अध्वुत चीज है जो बनाई हिंदुस्तानियों ने कि गुड़ सब को पचा देता है गुड़ तो सब चीज को पचा देता है चीनी को पचाना पड़ता है मेरी बात समझ में आ रही है आपको गुड हर चीज को पचा देगा खुद ताकत लगा देगा आपने गुड के साथ कुछ भी खाया है वो सब चीज़ें गुड पचा देगा लेकिन चीनी को पचने के लिए पूरी ताकत लगती है तो चीनी जब पचेगी तो दूसरी चीज़ों को तकलीफ कर देती है तो इसलिए बहतरी इन है कि गुड खाईए जिंदगी बर कफ के रोग आपको नहीं आएगा फिर अंत में वही सवाल मिलता नहीं जी ये रोना बंद कर दीजे दुनिया में हर चीज़ मिलती है जहर भी है अमरुद भी है आपको क्या चाहिए और आज की दुनिया है ना आज की दुनिया माने आज का मार्केट माने आज की एकॉनमिक्स वो बायर्स एकॉनमिक्स है कंजूमर्स एकॉनमिक्स है Buyer's Market है, Consumer Market है माने जो ग्राहक मांग करेगा वोई चीज बजार में टिकेगी ग्राहक मांग ही नहीं करेगा तो वो टिकने वाली ही नहीं है तो आप मांग करना शुरू करो जी गुड़ चाहिए, गुड़ चाहिए, गुड़ चाहिए तो आप में से ही कई लोग खड़े हो जाएंगे बोलो कितना चाहिए मैं कोलापूर जाके आता हूँ गुड़ वाले से बात करके आता हूँ हमारा गुड़ जो है हमें सफेद नहीं चाहिए हमें तो वो वाला गुड़ चाहिए जो काला का कोई कहेगा मैं बिहार जाके आता हूँ गुड़ वाले से बात जहां जहां गुड़ बनने के बड़े केंद्र है बिहार बहुत बड़ा केंद्र है गन्ना होता है करनाटक में बहुत गन्ना है महाराष्ट तो गन्ने का सबसे बड़ा केंद्र है हिंदुस्तान में आपका महाराष्ट आपके बॉर्डर पर ही है आंध्र प्रदेश में बहुत गन्ना है तमिल नाडू में भी गन्ना है कई इलाके तमिल नाडू में गन्ने के हैं जहां गन्ना होता है वहां गुड़ बन सकता है आप गुड़ बनाने वाले को बस संपर्क कर लीजे कि देख भाई तू इसमें वाशिंग पाउडर मट डालना तू इसमें वाशिंग पाउडर मट डालना लगे तो दो रुपई किलो जादा ले लेना तो वो जो दो रुपए किलो का लालच है वो ही उसको इमानदार बना देगा आप लेलो उससे वो कहता है जी मेरा गुड़ 15 रुपए किलो आपको मैं 17 रुपए किलो लेलूँगा तुम इसमें ये जहर मट डालना और वो दो रुपए किलो आपने जो जादा दिया वो जिन्दगी के लिए कोई घटिया सौधा नहीं है बहुत फाइदे का सौधा है तो गुड़ बनाने वाले इस देश में आज भी हजारों की लाखों की संख्या में हैं गाओं गाओं में हैं आप उनसे संपर्क कर लीजे और कोई एक गुड़ का केंदर ही शुरू कर दीजे आपके आपस में सब लोगों को जितने कम से कम पान साथ सो लोग यहां बैठे हैं इतने घरों के लिए गुड़ आ सकता है जरूरत के हिसाब से आपको उपलब दो सकता है तो यह मत कहिए कि मिलता नहीं हर चीज इस देश में मिलती है छोट छोटे गाओं में भी उपलब दै कुछ लोग गुड़ खाईए कुछ लोग काकवी खाईए माने जिसको राब कहत अब गुड़ को दूद और दही में खाने का नियम है वो बागवट जी कहते हैं वो कहते हैं जी दही में मिला के गुड़ खाया जाए दही में मिला के गुड़ खाईए दूद में गुड़ कभी मत मिलाईए दही में मिला के खाईए तो दूद में कैसे खाईए जी दूद दूद में ऐसे खाएंगे कि पहले गुड खा लिजे पीछे से दूद पी लिजें। मिथिला मने एक एरिया है बिहार का करीब 8-10 जिले उसमें आते हैं उन जिलों में जब भी आप जाएं तो महमान को वही परोसके लाते हैं तो मैं भी महमान जैसा ही रहता हूं तो मुझे हर घर में दही चोड़ा मिलता है तो वो दही डाल के लाते हैं उपर से गुड़ डाल क का तब मेरी अकल में आया कि वो सब बागबट के चेले हैं दही में गुड मिला के पहले से ही चिवडा पे रखके लाते हैं तो दही में गुड मिला के ही खाईए अगर आप दही खा रहे हैं तो गुड मिला के ही खाईए तो दही के कई दोश जो आपके लिए अनुकूल नही है वो भी खतम हो जाते हैं और दूद में गुड़ कभी भी मत मिलाई है एक जगे तो वो ये कहते हैं कि दूद खाली पी लीजे गुड़ आगे पीछे खाली जे वो ज्यादा बेतर है तो गुड़ खाईए मेरा कहने का मतलब यह अब गुड़ के कितने प्रिप्रेशन है हमारे घर में गुड़ का तिल का प्रिप्रेशन एक है तिल पट्टी कहते हैं गजक गजक तो भरपूर गजक खाईए क्यों खाईए जी तिल है और गुड़ है गुड़ में जो केमिकल है और गैनिक तिल में लगवक वही सब है जो गुड़ में है तिल भी चारी है गुड़ भी चारी है और दोनों चारी चीज़ें खाएंगे तो पेट के अमलों को बैलेंस करती रहेंगी तो तिल गुड़ रोज खाईए मने तिल की पट्टी बनाईए गजग बनाईए नहीं तो तिल का लड्डू बनाईए गुड़ के साथ बनाईए फिर इसी त तर ऐसे मुंगफली है मुंगफली भी चारी है और गुड़ भी चारी है तो मुंगफली और गुड़ मिलाके वो पट्टी आती है वो खाईए बच्चों को खिलाईए और आपके पास जो भी प्रप्रेशन है गुड़ तिल के गुड़ मुंगफली के वो सब बनाईए और ये जो तीन चार महीने है नवंबर दिसंबर जनवरी फरवरी तक भरपेट खाईए भरपूर खाईए क्योंकि इस समय आपके शरीर को इनी की जरूरत है तो कफ जिन्दगी से बहुत दूर रहेगा तिल खा रहे हैं गुड़ खा रहे हैं मुझफली खा रहे हैं कफ बढ़ने की बिलकुल संभावना नहीं तो जिन्दगी में कफ के रोग आने की संभावना नहीं अब जानते कफ का सबसे खराब रोग क्या है मोटापा, मोटापा कम करना है तो भरपेट गुड़ खाईए, भरपेट तिल खाईए, भरपेट मुंगफली खाईए, मोटापा भी कम हो जाएगा, हाँ, आपको डर है ना, तिल खाईएगे जी, उसमें से तेल है, तेल तो है तिल में, लेकिन वो HDL वाला, LDL वाला नहीं है, VLDL, ये मोटापा जो है ना, वो VLDL और LDL का चक्कर है, HDL जैसे ही बढ़ेगा, मोटापा अपने आप कम होगा, पेट अंदर ही जाएगा, आप में कम से कम इतना कम मिलेगा, खाना खाया, खाने के बाद आप सौफ खाते हैं ना, सौफ की जगे तिल खाये, और काला खाया, तो और ज़्यादा वजन कम मिलेगा, काला तिल, एक है सफेद, काले के गुणवत्ता सफेद से भी ज़्यादा है, लेकिन ये इनी चार महीनों में, गर्मी में अगर आपने यही तिल खाया तो प्राब्लम आएगी बागबटी जी कहते हैं कि तिल खाने का सबसे अच्छा समय वही है जो आज चल रहा है यह फरवरी तक चलेगा तो फरवरी तक और कभी बहुत ज़्यादा लिब्रल हो तो होली के दिन तक वो कहते हैं तिल खाने का समय है होली होते ही तिल कम करिए या खतम करिए फिर कुछ और चीज आएगी वो क्या आएगी वो मैं बता दो लेकिन आप ये करके देख लीजे चार चीजों को ज़्यादा उप्योग आप करेंगे वजन आपका कम होता जाएगा पेट का अमल कम होता जाएगा घुटनों के अंदर का जो कई बार कहते हैं न डॉक्टर यूरिक एसिड जमा हो गया जी यूरिक एसिड यूरिक एसिड क्या है अमली ही तो है तो ये यूरिक एसिड आपको कम करना है तो गांट के सब जो मने जोडों के दर्द आपको कम करने है तो इन के लिए ये सब चिकित्सा बताई है तिल है, गुड है और मैंने एक चीज बोली थी कि अगर आप जैन नहीं है तो शहद है शहद में बागवटी जी कहते है छोटी मदुमक्षी का शहद बड़ी का नहीं तो शहद लाएं तो उसको पूछ लीजे तो एक हिसा हो गया कफ का अभी दूसरा पित्त का हिसा पित्त का हिसा बहुत क्लियर है एकदम स्ट्रेट फॉरवर्ड है कि घी जादा खाएंगे पित्त आपका हमेशा सम रहेगा और जादा घी खाने का जो समय है वो बारिश के दिनों में और ये जो गर्मी के दिन होते हैं उस समय घी जादा खाएंगे ताकि पित्त को कंट्रोल करके रखें और वात के लिए मैं पहले ही बता चुका हूँ शुद्धित अभी ये जितनी बात है आप सोचो कितनी सरल है बस हमें अपनी जीवन शैली में थोड़ा बदलाव करना है जीवन शैली में बदलाव से पहले मन में संकल्प लेना है जी हम तो ऐसे ही चलेगे दुनिया जिदर जाए जाए हमें उससे मतलब नहीं हम तो ऐसे चलेगे तो ये तीन चीजें अगर आपने देख ली तो बहुत अच्छा है अब थोड़ा आगे चले अब और दूसरी चीजों पर मैं चलता हूँ कि और कौन-कौन सी चीजे हैं जो आपके आसपास है और आपके वात्पित्तकफ तीनों को संपे लाने में मदद कर सकती है ये तीनों संभाग में रहें तो अच्छा होता है और कौन-कौन सी चीजे हैं तो बागवटी जी कहते हैं रसोई के बाहर जाने की जरूरती नहीं, सब वहीं है बागवट जी ने एक सूत्र लिखा है दुनिया का सबसे बड़ा औशदी केंद्र हमारा रसोई घर है सबसे बड़ा औशदी केंद्र, रसोई घर है अब दुर्भागे से हम रसोई में जिनको मसाला कहते हैं न मसाला वहां मसाला कुछ नहीं है सब औशधी है मसाले का और औशधी का अंतर मालूम है ये मसाला तो शब्द ही भारत का नहीं है पहले तो ये बता दूँ ये अर्बिक शब्द है फार्सी से अर्भी में आया, अर्भी से हमारे घुश गया, हिंदी में और जगे जगे घुश गया ये विदेशी आये तो ये शब्द भी आया हिंदुस्तान में सत्रवी अठारवी शतावदी का साहित जब मैं पढ़ता हूँ तो जब तक मुगलों का राजज रहा तब तक मसाले शब्द का बहुत उप्योग है मुगलों के राजज के पहले एक भी जगे किसी भी शास्त्र में मसाला नहीं है चरक सहिता पढ़ी मैंने कहीं भी मसाला नहीं है उसमें सुशृत में कहीं मसाला नहीं है बागवट की कहीं मसाला नहीं है पुराने जितने लेखक हुए है न दस्वी शतावदी के पहले के कहीं भी किसी ने मसाले शब्द का इस्तेमाली नहीं किया हर जगे है तो औशदी है जीरा औशदी, धनिया औशदी ये आउशदी के रूप में हैं तो इनकी जो प्रापरटीज हैं रसोई घर की आउशदियों की ये सब आपके चिकित्सा के लिए हैं अब मुझे समझ में आता है कि हमारे पुराने जमाने की माताएं बहने जो हमारी दादी है नानी है उन्होंने अपनी अपनी बेटीओं को जो कुछ सिखाया सबजी बनाना तो क्या-क्या डालना जीरा चाहिए धनिया चाहिए हींग चाहिए मात्रा कितनी कितनी चाहिए वो सब बड़े वह ग्याने को और चिकित्सक लोग रहे होंगे क्योंकि रोज हमारे शरीर में वाद पित कफ की स्थती सम और असम होती रहती है आप जानते हैं सुबह जो है ना वाद जादा होता है शरीर में सुबह सुबह दुपहर को पित जादा होता है शाम को कफ जादा होता है तो ये पूरे 24 गंटे में उपर नीचे होता रहता है तो 24 गंटे में जो बात पित कफ उपर नीचे होता रहता है तो सबजियों में उसी के हिसाब से ओशदिया डाली जाती है जैसे दुपहर की सबजी बने दुपहर की तो मेरी दादी को मैंने देखा था कि दुपहर की सबजी बनाएगी तो अजवाइन जरूर डालेगी उसमें और वो ही सबजी रात को बनाती थी तो अजवाइन नहीं डालती थी तो एक दिन मैंने दादी से पूछा कि यही सबजी दुपहर को मैंने खाई तो इसमें अजवाइन थी कि अजवाईन जो है पित नाशक है घी के बाद देशी गाय के घी के बाद जो सबसे ज़्यादा पित नाशक दूसरी कोई चीज है तो वो अजवाईन है और दुपहर को पित बढ़कता है आप जानते हैं और वो स्वावाविक है क्योंकि खाना खाने के लिए पित बढ़कना ही चाहिए तो उस समय अजवाईन डाली जाती है सबजी में क्योंकि दुपहर को ही शरीर को अजवाईन की जरूरत होती है पित को सम पे लाने के लिए तो भारत में जादातर माताएं बहने ये बात जानती है कि दुपहर की सबजी में अजवाइन चाहिए दुपहर का दही है ना दही का मठा उसमें भी अजवाइन का बगार लगता है दुपहर की जितनी भी चीज़े हैं ज्यादातर अजवाइन ग्रस्त होती हैं या अजवाइन से बनती हैं क्योंकि पित्त को समपे रखना है तो आप सोचो जो लोग ये कर रहे हैं वो बिना कहे कितना बड़ा काम कर रहे हैं हमने उसका वैलिवेशन नहीं किया ये हमारी मूर्ख था हमारे याँ तो एक बहुत बड़ा दुश्करम इस देश में हुआ है अंग्रेजों के हम गुलाम हो गए तो सब कुछ हम भूल गए अपनी चीज़ है अंग्रेजों ने जो सिखाया वो ही हमें याद है तो हम जीडीपी का कैलकुलेशन करते हैं अंग्रेजों के फॉर्मूले से जीडीपी निकलता है इस देश का ग्रॉस डॉमस्टिक प्रॉडट्ट तो मैंने बहुत बार इस देश के अर्थशास्त्रियों से पूछा कि जीडीपी में आप विच्चित्र विच्चित्र कैलकुलेशन करते हैं जैसे भारत की पुलिस है उस पर जो खर्चा हो रहा है वो जीडीपी का हिस्सा है अगर चोरियां बढ़ी डकेतियां बढ़ी तो पुलिस का खर्च बढ़ेगा तो GDP बढ़ेगा और प्रधान मंतरी छाती ठोक के कहगा मेरे जमाने में GDP 10% से उपर बढ़ गया तो हमारे जो GDP के कैलकुलेशन नहीं है उसका बारसरकार कोई कैलकुलेशन नहीं करती कि किसी माने एक किलो पापड बना दिये तो GDP बढ़ा के नहीं तो कहते हैं जी मालूम नहीं बढ़ा के नहीं बढ़ा क्योंकि कैलकुलेशन नहीं है किसी माने दाल की बड़ी बना दी पांच किलो दाल की तो GDP बढ़ा के नहीं बना आपका मन क्या कहता है बुद्धी क्या कहती है बढ़ा के नहीं बढ़ा किसी ने बड़ी बना दी किसी ने पापड बना दी है किसी ने कुछ बना दी है ये जो अंग्रेज जात है ना दुनिया में, ये महिलाओं के किये हुए काम को काम ही नहीं मानती, आपको मालूम है, 2000 साल यूरोप में महिलाओं को पुर्षों से हमेशा कम वेतन मिलता रहा, और आज भी है ये, कई देशों, वो मानते ही नहीं कि इनका कोई काम काम है, क्यों? वो महिलाओं में आत्मा नहीं मानते हैं, हाँ, यूरोप का सबसे बड़ा दार्शनिक है प्लेटो, वो कहता है कि इस्तरियों में आत्मा ही नहीं होती है, आत्मा सिर्फ पुरुषों में होती है, तो इस्तरी जो करे वो बेकार है, पुरुष जो करे वो ही अच्छा है, तो उनके यहां से यह calculation हमारे यहां आ गया कि इस तुरी कुछ भी करे तो कामी का नहीं तो अंग्रेजों का 200-200 साल जो राज चल गया उसमें हम सब के दिमाग खतम हो गए सोचना विचारना बंद हो गया तो हमने भी वही माल लिया मैं अब इसको बदलना चाहता हूँ और मैं यह समझना चाहता हूँ और समझाना चाहता हूँ कि इस्तुरियां जो कर रही है वो किसी डॉक्टर से कम नहीं है बस अंतर इतना है कि डॉक्टर को आप फीस देकर उससे एडवाईज ले रहे हैं हमारी दादी नानी फोकट में वोई एडवाईज दे रही है धनिया खाओ, जीरा खाओ, और ये अजवाईन खाओ, आपके पेट की गैस खतम हो जाएगी और ये साले 3000 साल से वैसे का वैसा ही है अजवाईन खाओ तो गैस खतम होती ही है कभी भी आप करके देख लो आप में से किसी को भी बहुत गैस बनती हो पेट में एसिरिटी की तकलीफ हो, आज से शुरू कर दो आप खाना खाया, तो उसमें ध्यान रखो अजवाईन जादा रहे दाल में, सबजी में वगरा वगरा और अगर नहीं कर पा रहे हैं, तो खाना खतम करते ही थोड़ी अजवाईन खालो अजवाईन जादा तकलीफ ना कर दे, उसका बैलेंस है काले नमक के साथ तो थोड़ा अजवाईन और काला नमक मिला के हर खाने के बाद खा के देख लो तीन दिन में ना आपकी गैस बंद हो, तो आप जो कहो मैं हारने को तयार ये गारंटी मैं नहीं दे रहा हूँ, ये गारंटी अजवाईन दे रही है मेरी गारंटी नहीं है, अजवाईन के गारंटी है तो वो कहते हैं बागवटजी कि पित्त को सम रखने के लिए हमारे रसोई में घी के बाद जो दूसरी चीज है वो है अजवाईन अब तीसरी चीज़ पे आते हैं पित्त को सम रखने के लिए अजवाइन के बाद जो तीसरी चीज़ अपने रसोई में है वो है जीरा जीरा दो तरह का है एक सफेद और एक काला है ना काला जीरा सफेद से भी अच्छा है आप एक नियम ध्यान रखलो मैंने आप से कल कहा था जिस चीज़ का रंग जितना गहरा वो उतनी ही अच्छी भगवान की बनाई हुई मनुष्य की नहीं मनुष्य ने तो पेंट भी बना दिया है बहुत गहरे रंग का है भगवान की बनाई हुई हर चीज़ में नियम आप देखना कि भगवान की प्रकरती की बनाई जो चीज जितने गहरे रंकी है उसकी क्वालिटी उतनी ही अच्छी है तो जीरा दो है एक सफेद और एक काला काला जीरा सबसे अच्छा पित्त को खतम करने के लिए सम रखने के लिए तो आपके रसोई में एक हो गया घी, देशी गाय का पित्त को खतम करने दूसरा हो गया अजवाइन तीसरा हो गया जीरा और एक चीज हींग हींग तो आप सब समझते हैं न हींग हींग भी भगवान की बनाई हुई है हींग के पहाड होते हैं जैसे पत्थर के पहाड होते हैं वैसे हींग के पहाड होते हैं हींग वहीं से आते हैं तो हींग है, जीरा है, अजवाइन है और देशी गाय का घी अब इसके नीचे आता है धनिया धनिया दो तरे का है एक सूखा और एक हरा आपके मन में ये प्रशन है ना हराय पत्य का धनिया में कुछ ज़्यादा होगा सूखे में कम बिलकुल नहीं है दोनों में बराबर है सूखने के बाद भी उसके गुण धर्म में कोई कम ही नहीं अब ऐसी पूरी लिस्ट है मैंने तो आपको पांस साथ बता दिया पित्त को कम करने के लिए क्या क्या आपको पूरी लिस्ट है तो एक सो आठ है एक सो आठ पित्त को खतम करने के लिए रसोई में एक सो आठ चीजे है वो पूरी लिस्ट देखनी है तो वो किताब है आप ले दीन में भी है भाग दो में भी है थोड़ी थोड़ी है थोड़ा आगे बढ़ें कफ की सूची मैंने बताई आपको कफ में सबसे अच्छी चीज़ है गुड़ के बाद दूसरे नंबर पर है शहद जैन है तो शहद मत खाईए ये मेरी भी विंती है आपको क्योंकि नहीं तो मैं पाप का भागीदार बनूगा जो आप से कहूं कि शहद खाओ और मुझे तो मोक्ष में जाना है तो पाप की गठरी क्यों ला दो तो आप जैन है तो बिलकुल शहद मत खाईए अजैन है मने जैन नहीं तो आप कोशिश करिए कम से कम खाएं ना खाएं तो और भी अच् शहद का विकल्प है गुड़ जब गुड़ ना रहे तब सोचें इसी तरह कफ को कम करने की और क्या चीज है अपने रसोई में कफ को कम करने की दूसरी जो सबसे अच्छी चीज बताई बागवट जी ने वो है सोट सोट का ही एक दूसरा रूप है अद्रक अद्रक से अच्छी है सोट कारण क्या है अद्रक जब सूख जाता है तब ही सोट बनती है और अद्रक का सूखने के बाद गुण बढ़ जाता है हाँ ताजा अद्रक है ना उसका गुण जितना नहीं है सूखे हुए अद्रक माने सोट का गुण लगभग सौ गुणा बढ़ता है इसलिए सोट अद्रक से हमेशा अच्छी है तो कफ खतम करने के लिए रसोई घर में एक हुग गया गुण दूसरी होगा तीसरी चीज जो सबस उत्तम ओशदी लेकिन पान भी वही चक्कर आएगा कौन सा पान जो गहरे रंग का हर चीज में ये नियम है गहरे रंग का गहरे रंग का आप उसको को जी देशी पान तो देशी पान गहरे रंग का पान जिसका रंग बहुत गहरा हरा एकदम काला जैसा हो तो और भी अच् है बहुत ही जबरजस्त चीज है ये पान और पान और सोट का बेस्ट कॉम्बिनेशन है पान खा रहे हैं तो सोट डालके खा सकते हैं अदरक डालके खा सकते हैं जेन है तो सोट खाई है नहीं है तो अदरक खाई है पान अदरक सोट और उपर से आया गुड, गुड भी मिला के पान में खाया जा सकता है वो आप डालते हैं गुलकंद, गुलकंद, गुलकंद गुलकंद माने क्या है? गुलाग के फूल, उसकी पंकुरिया उसका तो रस या उसका कुछ प्रिप्रेशन, प्रोसेस से ये भी सबसे ज़्यादा कफ नाशक है अब आप देखो जो जो चीजें पान में पड़ रही है वो सब कफ नाशक है पान बनाने वाले सब बाग भट के चेले बिना जाने ये काम कर रहे हैं गुलकंद आपको पान में डाल के दे रहे हैं सौफ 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 ये भी कफ नाशक है सौफ फिर उसके आगे मैं बता रहा हूँ प्रायोरिटी से सबसे अच्छा कफ नाशक गुड फिर उसके नीचे फिर उसके नीचे अब सौफ के नीचे जिसका नंबर है वो है लॉंग लवंग कही है लॉंग कही है और ऐसे ही ये सूची बढ़ाते जाएं तो इसमें करीब सौ चीज़े हैं जो कफ नाशक है हमारे रसोई में ठीक है अब आजाईए वात पर वात पर मैंने सबसे अच्छी चीज़ बता दी है तेल शुद्द तेल शुद्द तेल वात नाशक है और अब जो दूसरी बात में कहने जा रहा हूं इसको मैं संग्शेप में उपसंगहार के रूप में कह रहा हूं कि जिन चीज़ों में भी पानी की मात्रा जादा हो वो सभी वात नाशक है जिसे दूद्द आप जानते हैं दूद में तो सबसे ज़्यादा पानी ही है ना दूद को फाड़ के देख लो solid material तो थोड़ा ही निकलता है ना बागी तो पानी ही रह जाता है तो दूद में बहुत पानी है तो जिन चीजों में पानी जादा है बागवट्टी जी ने सूत्र ऐसे लिखा है कि पानी युक्त चीजें जल युक्त चीजें सभी वातनाशक है तो दूद हो गया दूद के बाद दही दही में भी पानी ही है आप जानते हैं और छाच तो सबसे ज़्यादा पानी वाली है जूस जो आप इस्तेमाल करते हैं सभी जूस वातनाशक है सभी जूस संतरे का, मुसम्मी का गंने का तो बहुती अच्छा है अंगूर का, टमाटर का वगरा वगरा, यह सब जूस वातनाशक है तो सब तरह के जूस, दूद, दही छाच, ये सब वात नाशक चीज़ें हमारे घरों में हैं अब आखरी चीज आखरी चीज बागवटी जी कहते हैं कि वात नाशक पित नाशक और कफ नाशक ऐसी चीज़ें दुनिया में एक साथ मिलें बहुत रेर बहुत रेर वो कहते हैं कि बहुत चीज़ें दुनिया में हैं कोई बात का नाश करेगा कोई पित्र का कोई कफ का लेकिन कोई ऐसी चीज़ें भी अपने रसोई में है जो तीनों को नाश कर सकते है उन में से नमबर एक है आवला फिर दूसरा है हरडे और तीसरा है बहेडा और तीनों मिलाके बनता है त्रिफला ये जो त्रिफला है ना बागवटी जी इसकी इतनी बढ़ाई करते हैं इतनी प्रशंसा उन्होंने लिखी है कि खाली त्रिफला पर ही उनके 120 से ज्यादा सूत्र है 120 से ज्यादा अकेले त्रिफला पर त्रिफला को इसके साथ खाओ त्रिफला को इसके साथ खाओ त्रिफला को ऐसे खाओ त्रिफला को 120 से ज़्यादा सूथ रहे अकेले त्रिफला पर और वो ये कहते हैं कि ये जो त्रिफला है इसमें सबसे अच्छा फलावला फिर बहेडा फिर हर्डे ये सबसे दुनिया में अद्बूचीज है लेकिन इसकी मात्रा के बारे में उन्होंने जो कहा है वो ध्यान रखिए ज़्यादातर लोग त्रिफला इस्तेमाल करते हैं करिए बहुत अच्छा है लेकिन मात्रा ध्यान रखिए हम क्या करते हैं कि हर बहेडा आवला तीनों बरावर मात्रा में मिलाके त्रिफला बनाते हैं वो कहते हैं कि ये उतना उपियोगी नहीं है और हमने करके भी देखा वो कहते हैं कि त्रिफला सबसे अच्छा होता है एक, दो, तीन के अनुपात में पहला है हर, हरडे, एक अनुपात, दूसरा है बहेडा, दो अनुपात, और तीसरा है आवला, तीन अनुपात अब इसको मात्रा में कहूं, अगर त्रिफला बनाना है तो हरडे लेना सौ ग्राम, बहेडा लेना दो सो ग्राम, और आवला लेना तीन सो ग्राम तो ये 100, 200, 300 ग्राम की मात्रा में आप जो त्रिफला चून तयार करेंगे वो कहते हैं ये अद्बुत है वात, पित, कफ तीनों का नाश करता है तीनों का अब वात, पित, कफ तीनों से आप अगर ग्रसित हैं तो आप त्रिफला जरूर लीजे कैसे लाएं त्रिफला लेने के दो नियम बताए उन्होंने एक रात को और एक सबेरे सबेरे का नियम उनका ये है कि सबेरे सबेरे अगर त्रिफला खाएं तो गुड के साथ नहीं तो शहद के साथ गुड या शहद वैसे ही आप तय कर लीजे जैन हैं तो गुड अजैन हैं तो शहद तो सवेरे का त्रिफला खाएं तो गुड या शहद के साथ रात का त्रिफला खाएं तो दूद के साथ या गरम पानी के साथ त्रिफला तो एक ही है ना सवेरे भी त्रिफला ही खा रहे है रात को भी लेकिन बागवट्टी जी कहते ह असर अलग-अलग हैं दोनों के रात को जो आप त्रिफला खाएंगे दूद के साथ या गरम पानी के साथ तो ये त्रिफला रेचक है रेचक शब दुनों ने इस्तेमाल रेचक माने पेट को साफ करने वाला बड़ी आथ की सफाई करने वाला शरीर के सब अंगों की सफाई करने वाला जाडू लगाने वाला जो व्यक्ति वो रेचक तो कहते हैं रात को अगर त्रिफला आप ले रहे हैं दूद के साथ या गरम पानी के साथ तो ये रेचक है माने ये एक ही काम सबसे जादा करेगा कि आपकी कबजियत मिटा देगा कितनी भी पुरानी कबजियत है मिटा देगा 40 साल पुरानी भी मिटा देगा रात को और जो दिन को त्रिफला खाया सबेरे गुड के साथ तो वो कहते हैं ये पोशक है एक शब्द है रेचक और एक है पोशक, पोशक माने शरीर को जो कुछ चाहिए विटेमिन C चाहिए, विटेमिन A चाहिए, विटेमिन D चाहिए या विटेमिन K चाहिए, या कोई विटेमिन चाहिए या हमें माइक्रो न्यूफ्रेंट्स चाहिए शरीर को केलशियम चाहिए आईरन चाहिए वगरा वगरा तो शरीर को अगर पोशकता चाहिए तो त्रिफला सवेरे खाना और शरीर में आप मानते हैं कि हमारी कबजियत ठीक करने के लिए तो त्रिफला रात को खाना दोनों समय के त्रिफले में बिल्कुल अलग तरह के परिणाम आते हैं तो जो कहें हम तो स्वस्थ हैं जी तो सबेरे ही त्रिफला खाओ स्वस्थ हैं तो और जो कुछ बीमारियां हैं आपको तो रात को खाओ ठीक है? मात्रा ध्यान रखना एक, दो, तीन सम मात्रा का त्रिफला बहुत रेर केस में इस्तेमाल होता है एक या दो ही बीमारी हैं अभी मैंने एक जगे इस्तेमाल किया था एक वैज्यानिक हैं भावा एटोमिक रिसर्स सेंटर में काम करते हैं उनको एक बीमारी हुई रेडियेशन से radiation आप जानते हैं सभी atomic center तो उनका पूरा शरीर सड़ गया एकदम सड़ गया जगे जगे घाओ जगे जगे और उसमें से खून निकलता मवाद निकलता वो बिचारे इतने परिशान इतने हैरान कहां कहां जा जाके अमेरिका कनाडा सब जगे कुछ इलाज हुआ नहीं कोई relief मिलाने कपड़ा भी नहीं पहन सकते ऐसी इस्तती थी हमेशा नंगे बदन रहते थे तो ऐसे ही किसी ने मुझे उनके बारे में बताया बंबई तो मैं अक्सर जाता रहता हूँ कि राजी बाई एक ऐसे व्यक्ति हैं तो मैं उनको गया था मिलने और देखने तो मैंने देखा सच में हालत बहुत खराब थी तब मैंने उनसे का कि आप बहुत परिशाने हैं हाँ बहुत परिशाने हैं जवा सब काम लेके देख ली कुछ उपयोग होता नहीं मैंने का मैं होमियोपेती दूँ उन्होंने का होमियोपेथी मैं नहीं लेना चाहता तो मैं पूछा चलो आप फिर एक काम करो त्रिफला चून खाओ बस और कुछ मत करो तो उन्होंने त्रिफला चून शुरू किया ये मैंने बता एक दो तीन शुरू किया तीन चार महिने में result बहुत थोड़ा आया आया थोड़ा आया फिर मैंने का मात्रा बदल के देखते हैं फिर उनकी सम मात्रा की मैंने बराबर जितनी मात्रा आवला बराबर उतनी मात्रा बहिड़ा बराबर उतनी हर अभी इस्तिती ये है कि वो बिल्कुल ठीक हैं एक सवा साल उदारण है मेरे पास, रेडियेशन का दुनिया में इलाज नहीं है, लेकिन त्रिफला चून के पास उसका इलाज है, अगर यही त्रिफला चून अमेरिका में हुआ होता ना, यूरोप में हुआ होता, तो अब तक इस पर पेटेंट लेकर करोणों डॉलर कमाई होते हैं, य प्रकरती ने जो चीजें प्रचंड मात्रा में हमको दी हैं वो उतनी ही कीमती हैं वो प्रकरती के हमारे उपर क्रपा है जो हमारी जरूरत के हिसाब से दी हैं आवले का इतना उत्पादन इस देश में होता है आप जानते हैं बहेडा इतना मिलता है हरडे इतना मिलता है और ल चवन प्राश है ना यह तृफला चून से कई कई गुना नीचा है चवन प्राश पर जितना खर्चा कर रहे हैं उससे बहुत कम खर्चे में आप तृफला खाईए चवन प्राश से भी ज्यादा असर है तो मेरी आपको आज के लिए यह आखरी सूत्र थी कि आप अपने डबे में बनाके पाउडर के रूप में रख लीजे अब आप कहेंगे इन तीनों को एक साथ खाएं आप अकेला आवला भी खा सकते हैं आवला तीनों दोश दूर करता है बात पित कफ और बहेड़ा तीनों दोश दूर करता है बात पित कफ इसलिए बागवट जी कहते हैं सरवत्तम फल यही है आवला हरडे बहेडा दूसरे फलों से कई गुने ज़्यादा ताकतवर यही फल है आवला हरडे बहेडा अब आपको आखरी एक छोटी सी बात कहे दू कि आप में से किसी को भी यह तकलीफ है कि आपके शरीर में मेद बढ़ा हुआ है मेद माने मास मेद माने कफ बढ़ा हुआ है सीधी सी बात तो आप त्रिफला खाईए कब खाना है आपको रात को नहीं खाना है सबेरे खाना है जिनको भी मास बढ़ा है शरीर पर मेद बढ़ा है उनको अगर चाटना है इसको कम करना है तो त्रिफला सबेरे खाना आवला सबेरे खाना आप त्रिफला नहीं खा सकते तो आवला ही खालीजे, चार आवले, तीन आवले रोज खालीजे, आवले को मुरब्बा बना के खालीजे, मुरब्बा को और आवले का अचार बना के खालीजे, आवले की चटनी बना के खालीजे, जैसे भी है आवला खालीजे, तीन से चार आ अच्छा एंटी ऑक्सिडेंटल फल कोई है तो वो यह है एंटी ऑक्सिडेंट माने जो ऑक्सिडेशन की क्रिया को कम करें और शरीर में हमेशा ऑक्सिडेशन चलता है ऑक्सिडेशन में उम्र कम होती है शरीर के हर अंग का च्छे होता है तो अगर उम्र बढ़ानी है और मुझ नहीं कहते हैं तो तेन महिने लगातार आप थोड़े दिन छोड़े देना तीन महिने। अब्वे दिन खाके थोड़े दिन चोड़ देना माने पंद्र बीज दिन चोड़ देना फिर अगले तीन महीने खा लेना फिर पंद्र बीज दिन चोड़ देना फिर तीन महीने खा लेना क्यों खर लेना ऐसा वो कहते हैं कि ये छोड़ना जरूरी है बीच में नहीं तो शरीर को आदत लग जाती है और वो आपने अगर छोड़ा नहीं तो आपको कुछ दुश्परिणाम भी दे सकता है लगातार अगर त्रिफला खाया तो कई दिन ऐसा लगे का कमजोरी आ गई अगर बीच में छोड़ा नहीं तो छोड़ के खाना अब किसी व्यक्ति के लिए ये छोड़ने का समय है वो तीन महीने से थोड़ा पहले भी हो सकता है जादा भी हो सकता है इसलिए मैंने बीच का बताया तीन-तीन महीने करके छोड़ छोड़ के खाना अब आज के लिए सूत्र इतना ही, आगे प्रश्न, जी मात्रा कितनी, मात्रा मैं बता देता हूँ, जिनको वजन कम करना है, वजन कम करने के लिए त्रिफला या आवले का उपयोग करना है, तो आवला तीन से चार, और त्रिफला हमेशा बड़ा टी स्पून, एक तो छोटी चम्मच होती है, एक थोड़ी बड़ी चम्मच, तो एक चम्मच, हाँ, गुड़ के साथ सुबह, नहीं तो शहद के साथ, और जिनको रेचक के रूप में उपयोग करना, पेट साफ करने के लिए, आथों की सफाई करने के लिए, वो रात को खाएं, रात को भी आवला लग बग एक चम्मच, लेकिन छोटी चम्मच, कैसे खाना है, गुड़ के साथ कैसे मिलाएं, आवले का चून आपके पास है, थोड़ा गुड़ ले लो, चून और गुड़ को ऐसे हाथ से मसल दो, वो लड़ू जैसा हो जाएगा, गुड़ उसको अपने में समा लेगा, फिर गुड़ खालो, पीछे से थोड़ा दूद पीलो, मैंने आपको कहा था, कि बागवट्टी जी कहते हैं कि दूद एक ही चीज़ के साथ पिया जा सकता है, वो है आवला, क्या कहते हैं बहेड़ा को, तानी, तानी, आप ऐसा करिएगा, ये प्रदीप भाई की दुकान पे च हर क्या है, बहेड़ा क्या है, आवला तो आप सब पहंचाने, जी, हरड़ा को कड़का बोलते हैं, हरड़ा को कड़का, बहेड़ा को तानी काई, बहेड़ा को तानी काई, आमला को पाल नेली काई, आमला को पाल नेली काई, या नेली काई, सिधे कर दीजे, ये तिनों बाई ने एक सवाल पूछाए कि अगर हम वजन कम करने के लिए या मास कम करने के लिए खाना चाहते हैं तो दो बार खा सकते हैं बिल्कुल नहीं एक ही बार के लिए नियम है सुबही सुबही आपके लिए सबसे अच्छा है जो बाजार में त्रिफला चूरन मिलता है वो खा सकते हैं मेरी आपको एक विंती है बाजार का त्रिफला चूरन लाने से अच्छा है बाजार से आवला लाना, बहेडा लाना, हरडे लाना कूट पीस के अपने घर में बनाना क्योंकि बजार में कई बार बहुत सारी चीज़ें हैं जो commercialize हो चुकी है और उनके असर अगर कम हुए तो आप बागवट को गाली देंगे इसलिए raw material लाके घर में तयार करना कूट पीस के आपने गुड की बहुत महत्वर पूरनता बताएं परनतो diabetes patients क्या करें उसके लिए गुड आप diabetes में खाईए भरपेट आंवले के साथ खाईए त्रिफला के साथ खाईए कोई तकलीफ नहीं कोई तकलीफ नहीं है गुड खाने में डाइबिटिक लोग भी गुड खा सकते हैं शुगर ना खाएं आप बिल्कुल चिंता मत करिए आप भगवान की दी गई जो शक्कर है ईश्वर की दी गई शक्कर है जूस में है फल में वो आपको शायद मालूम है या नहीं शक्कर जो है न शुगर इसके कई रूप है एक है ग्लूकोज एक है सुरुक्रोज एक है फ्रक्ट्रोज तो ये जो फल वगएरा की शक्कर है ये फ्रक्ट्रोज फॉर्म की जादा होती है और ये आसानी से डाइजेस्ट होती है गुड की भी उसी कैटेगरी में आती है तो आप चीनी मत खाईए गुड खा सकते हैं शहद खा सकते हैं फल खा सकते हैं मीठे कोई भी फल खाने में तकली नहीं है बशरते की त्रिफला खाते रहें थोड़ा त्रिफला लेते हैं जिनको भी डाइबिटीज है वो भी त्रिफला का सेवन करें क्योंकि डाइबिटीज मैंने कहा ना बात का रोग है तो बात कम करेगा त्रिफला में तीनों चीज़ हैं जो वातनाशक हैं आवला हरडा वहेडा त्रिफला आपने का लेना रात को और सुबक कब लेना चैसे खाने के पहले खाने के बाद रात को तो आप लें पेट साफ करना हो कॉंस्टिपेशन दूर करना हो देखिए मैं अब थोड़ा बताई दूं बवासीर अगर किसी को है ठीक करने के लिए त्रिफला लेना चाहते हैं तो रात को लें मूडवयाद पाइल्स जिसको का आप कहते हैं हेमरोइड्स वो जब भी ठीक करने के लिए त्रिफला लें तो रात को लें बगंदर ये ठीक करने के लिए त्रिफला लें तो रात को लें मैंने से जुड़ी हुई बीमारिया तो सुबह खाने के बाद लेंगे रात को और सबेरे लेंगे खाने के पहले खाने के लिए नाशते के भी पहले 40 मिनट नाश्ता करने से 40 मिनट पहले जी आपने बताया कि त्रिफला एक दो तीन के अनुपात में बनावे है तो आपने जो मुंबई वाली बात करी तो मुंबई वाले बैसाब को पहले आपने एक दो तीन के अनुपात वाला ये त्रिफला दिया वो जब बरावर काम ने किया तो फिर आपने समकाल इन दिया और विकुल ठीक होगे तो ये क्या प्रोसेस होगे ये सवाल थोड़ा टेक्निकल है इसमें हुआ क्या कि जब आमले में हरडा बहेडा और आमले को एक दो तीन के अनुपात में हम रखते हैं तो आवला जादा है आप निश्यत रूप से देखें तीन मात्रा है आवला जादा है आवला माने विटेमिन सी का भंडार आवला माने केल्शियम का भंडार आवला माने ये आवला माने बो तो अब जब बीमारी उनको रेडियेशन की थी तो अल्रेडी उनके शरीर का विटेमिन सी बढ़ा हु तो पिर हमने इसको कम कर दिया हर्डे और बहड़ा को बढ़ा दिया तो सम हुआ तो result तुरंट आ गया तो यह radiation जैसे गंबीर बीमारियों में cancer जैसे गंबीर बीमारियों में इस तरह का उपयोग होता है आमला हर्डे बहडे का बढ़ा बर मात्रा है लेकिन बाकी जो साधरन बीमारियां है उनमें एक दो तीन ही रहता है क्योंकि आपको कई जगे कैलशियम की ज़रूरत है विटेमिन सी की ज़रूरत है जितने लोग मोटे हैं उतना शरीर में विटेमिन सी कम जितने लोग मोटे हैं उतना कैलशियम कम तो calcium कम है vitamin C कम है तो मैं आपसे कहूंगा ही कि आम लातीन मात्रा में लो तो वो बढ़े तो बागी चीज़ें कम हो तो यह चक्कर है यह थोड़ा technical process है आप लेकिन समझ जाएं सरल भाशा में मैंने कोशिश की है बताने की जी in 1992 I went to Rajasthan I studied Jainism I have been following I was 120 kg with top to bottom all diseases today I am standing without any disease I am 66 I am following 100% Swamiji's I don't take idli, chapati or sugar, particularly white sugar is nothing but carbon, nothing but carbon, carbon charcoal कोई काएगा, the same way the refined oil nothing but again carbon, asphalt, road के दालेगा ना, तान, that is, so what he said I learned it in Rajasthan I was 127 kilo, now I am just 49 or 50 without any disease from top to bottom including lung cancer and mouth cancer I cured without any medicine only by foot the Swamiji's foot I have to thank Jainism but one sorry state kindly all Jains follow not attending here follow you don't listen and forget it all these things have to go into your heart and eat healthy live healthy thank you I have a question I have a question I have a question छोले की दाल और दही साथ में खा सकते हैं आप यह देखो छोला दुदल है क्या है है तो नहीं और खाना है तो तरीका मैंने बताया है दही गरम करके बगार लगाके तो जो भी चीज दुदल है उसके साथ दही खाएं तो बगार लगाके तब उसकी तासीर गरम होती है तब ही खाएं धन्यवाद